ये दोनों हो सर्कुलर सा ब्लेड हैं, ठीक है। ये अनदर कंपनी का है, ये अनदर कंपनी का है। ये आप देख रहे हैं ये सर्कुलर सा ब्लेड है, ठीक है। इसमें लिखा है 40T, ये 40 टीथ का सर्कुलर सा ब्लेड है, ठीक है। सर्कुलर सा का कम और ज़्यादा ब्लेड इस वजह से होता है कि आपने अगर 1 इंच 10 mm 20 mm तक कुछ चीज़ काटनी है, 18 mm तक काटनी है, तो आपको ये स्मॉल टीथ इजीली आप उसके लिए काम कर सकते हैं। अगर आपने टेम्बर, मरबुआ, लकड़ी बड़ा काटना है तो उसके लिए आपको कम टीथ वाला सर्कुलर सा ब्लेड चाहिए होता है, ठीक है। Thank you. यहाँ आपको एक बात बताता चलूँ, ये दो Diamond disc है, ठीक है। ये दो टाइप का Diamond disc आपके सामने है। ये इसलिए दो टाइप का है, इसमें स्पेस नहीं है, इसलिए स्पेस नहीं है। अगर आपने कुछ छोटा चीज़ काटना है, जिसमें हम कह रहे हैं ट्रैक, ब्लॉक्स, ईंट वगैरह आपने काटनी है, तो आप इसके साथ इजीली काट सकते हैं। जब आपने कुछ ज़्यादा चीज़ काटनी है, कंक्रीट वगैरह जिसकी डेप्थ ज़्यादा है, उसमें हम ये ब्लेड यूज़ करेंगे, इसलिए क्योंकि ये प्रेशर को ऑब्ज़र्व करता है और काटने में ज़्यादा प्रेशर के साथ काटता है। और आप वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, जब हम ज़्यादा काम करते हैं तो हीट हो जाती है, इसलिए हम इसमें वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। और वाटर भी इसमें इंसर्ट करता है ताकि ज़्यादा हीट ना हो और ईजी से प्रेशर के साथ काट सकते हैं आप। आपके सामने ये स्टील कटिंग ब्लेड है, ठीक है। इसकी थिकनेस आपको मुख्तलिफ मार्केट में मिल जाएगी, आपकी वर्किंग रिक्वायर के मुताबिक आप बाय कर सकते हैं। किसी की 2 mm, 3 mm, 4 mm, 4 mm तक इसकी थिकनेस आपको मार्केट में अवेलेबल है। आपने हल्का काम करना है, बिल्कुल लाइट वर्किंग करना है, तो आप उस हिसाब से बाय कर सकते हैं, ठीक है। ये 9 इंच का ग्राइंडर का ब्लेड है।
Diamond disc आपके सामने जैसे मैंने क्या बताया है, जिसमें स्पेस नहीं होगा वो लाइट वर्किंग के लिए होगा। कटिंग के टाइम वाटर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब ये प्रेशरफुल डिस्क आप यूज़ करेंगे, ठीक है, ये जिसमें स्पेस दिया गया है ये पावरफुल वर्किंग के लिए है, ज़्यादा वर्किंग के लिए। इसमें आपको वाटर की भी ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि ये वाटर इंसर्ट करता है कटिंग के दौरान, ताकि जो मशीन है वो ज़्यादा हीटअप ना हो और जो कटिंग कर रहे हैं वो चीज़ भी ज़्यादा हीटअप ना दे, ठीक है।
चल बस बंद कर।